जाएरी सासंग जी प्यार फरी राधा स्वामी जी सासंग जी आज की वीडियो को पूरा जरूर देखिए अगर वीडियो अच्छे लगती है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत खुनिए सासंग जी जैसा कि आप सब जानते हैं जब बाबा जी दर्शन देते हैं तो जब सासंग करते हैं तो बहुत जादा संगत बाबा जी का सासंग सुनने आती है ऐसे ही जब बाबा जी एक दिन सासंग करकर हटते हैं तो एक बज़ुर्ग औरत आती है और जिसे देगर सेवधार उन्हें बठाने की कोशिच करते हैं लेकिन वैं बज़ुर्ग औरत जो है अम नहीं बैटती तो बाबा जी उसे कहते हैं सेवादारों को को आने दीजिये तब बाबा जी उनके सामने खड़े हो जाते हैं तो वे बाबा जी के चर्णों में गिरने लग पड़ती हैं तो बाबा जी उसने उठाते हैं और कहते हैं माता जी क्यों मुझे पाप चड़ा रहे हो आप तो माँ की उमर की है बलकि मेरी माँ ही है और माँ से बेटा के से पैरी हाथ लगा सकता है और आप मेरे हाथ पैरों को हाथ मत लगाएए वो औरत कहती है कि बाबा जी मेरी उमर हो गई है अब मैं मरने वाली हूँ तो मुझे आप लेने आना तो बाबा जी कहते है माता जी आप आओंगा लेकिन मैं बजूर्ग ओर्त फिर बाबा जी के चल्लों में गिरने लगती है तो बाबा जी कहते हैं मत कीजिए आप मुझे पाप चड़ाएंगी वैं और ओरत कहती है कि नहीं बाबा जी ऐसा नहीं होता है और जी कहते हैं देना है तो आप मुझे आशिरवाद यह और यह बात कर मुझे बजूर्ग ओर्थ बाबा जी को अपने गले से लगा लेते हैं तो वह बजूर्ग ओर्त हसने लग पड़ती है और बाबा जी सेवादार को कहते हैं कि इन्हें उन बील चीर पर बठा कर जाओ इन्हें लंगर खिलाओ तो बाबा जी को कहती है वे बजर्ग औरत बाबा जी मेरा ख्याल जरूर रखना बाबा जी कहते हैं मैं हमेशे आपके साथ हूं मता जी चिंता मत कीजिए आपको जब भी जरूर तो पड़ेगी आप मुझे मिलने आ सकती हैं ये बात सुनकर वे बजर्ग औरत थी उनके चहरे पर समाइल आ जाती है और वे बाबा जी को कहते हैं कि बाबा जी आप बहुत अच्छे हैं तो बाबा जी कहते हैं जिनकी मा इतनी अच्छी है तो वो बेटा क्यों नहीं अच्छा होगा साथ संगा जी बाबा जी ही है ऐसे वे सब क्या आदर समान करते हैं तो साथ संगा जी ये रही मेरी आज की वीडियो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए और सभी सासंगा जी को प्यार भरी राधा स्वामी जी